खाइस हम आज बजाज के इंजनल के बारे में बात करेंगे जो यह ओइल आता है बजाज का वैसे तो यह एच्पी का है बजाज उससे बाए करता है लेकिन यह 10W30 जो प्लेटिना में डलता है और यह 2050 पलसर सीरीज में डलेगा और यह दुपनाज सीरीज में डालते हैं 10W50 इन तीनों की draining capacity 10,000 km है और ये आपकी पहली service 500 से 7500 के बीच में जोब होती है पहली वो उसमें change होता है, second service में top up होगा और third service में replace होगा ये engine oil चलता है 10,000 km कोई दिक्कत आती नहीं है मैंने भी अपनी गाड़ी में डालके चलाया हुआ है इसको और हम तो workshop में ही काम करते हैं तो यहां यह oil हर गाड़ियों में डालता है और इसी performance अच्छी होती है कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है यह इंजन आपको market से market में भी मिल जाते हैं लेकिन यह workshop में आपको पूरा proper मिल जाएगा जो workshop में मिलेगा वो original मिलेगा आपको oil और यह गाड़ियों में जो भी दालते हैं अपन हम इससे performance भी ठीक रहती है कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है यह वाला उयल तो जो है प्लेटिना में डलता है इसकी डेनिंग कैपसिटी दस जार किलोमेटर है पहली सर्विस में चेंज होगा सेकंड सेकंड में टॉप होता है यह बल यह पलसर सीरीज क प्लसर शीरीज की गाड़ियों में डलता है और यह डॉमदार धाइसो डॉमदार टूफिटी यह गाड़ियों में अच्छा चल अच्छा पर्फॉर्म करता है और वैसे ही मोटूल की टककर का इंजन ओल है यह बारसो ग्राम में आता है इसके साथ यह सीसी देख रहे हो किसी गाड़ी में सत्रवसो डलता है यह यह posição डलता है तो यह अगर चार शीसी और उसकी कौस्ट अलग होती है इसकी कौस्ट अलग होती यह है आपको फटेगा बारसो पंदिरो रुपे का बिनार का और बीज डावलु तेनों ही अच्छे हैं हमने अपनी गाड़ी में चला के देखे हमारी गाड़ी में यही ओईल डलता ही है बजाच की गाड़ीयों में हम एक्स्टा ओइल डालते नहीं है बहार से कोई भी है चाए वह और यह जो चलता है इसकी डेनिंग कैपसिटी अच्छी है अल्टिमेट पर्फोर्मेंस बनाता है गाडियों में आपकी स्मूज चलेगा और दिक्कत आती नहीं है इन सब चीजों से और आपको अगर कहीं मार्केट से मिले नहीं तो मारी मदरू मोटर की वरक्शोप है आप कभी भी आके आमजे और ले सकते हो आप